बंगाल की खाड़ी में उठने वाला रेमल तुफान का असर बिहार में भी दिखेगा बिहार के कई जिलों में रेमल तुफान का असर दिखने को लेकर अलर्ड जाड़ी है बता दें राहत की खबर ये एक है कि रेमल तुफान से बारिश होगी जिसे गर्मी और लू से थोरी सी राहत मल पाईगी मौसम विभाग के अनुसार रेमल तुफान का प्रभाव बिहार के कई जिलों में पड़ेगा जिसे रेकर बिहार के कई जिलू में बारिश और आंधी तुफान की चेता अबनी जाड़ी की गई है इसका असर आज से ही दिखना सुरू हो जाएगा मौसम विज्ञान केंडरो पटना के अनुसार बिहार के मौसम में जल्द ही बटलाओ देखने को मिलेगा इसका सबसे बड़ा कारण रेमल तुफान होगा मौसम विभाग ने बताया कि रेमल तुफान रविवार शाम तक बंगाल की तट्य इलाकों में टकराएगा बंगाल के तट्य से टकराने के बाद यह कई राजियों में बारिश के साथ आंधी तुफान लाएगा बता दें कि बंगाल की खाड़ी में उठने वाले तुफान रेमल का असर पूरे बिहार में दिखेगा जिसके पड़िनाम स्वरूप राजिक में बारिश होगी बारिश के साथ आंधी तुफान की भी संबावना है मौसम विभाग ने बताया है कि 25 मई की शाम से बिहार के उत्तर पुर्व के जिलों में इसका असर दिखेगा और इसे देखते हुए कई जिलों में बारिश की चेताबनी भी चाड़ी की गई है आईमडी के अरुसाथ 26 मई को इसका असर उत्तर पुर्व जिलों के अलावा अन्य जिलों में भी दिखने वाला है वहीं तेज में इक गरजन के साथ बारिश होगी साथ ही बिशली गिरने की चेताबनी भी चाड़ी की गई है बता दे रेमल तुफान के असर के बाद बिहार में मौनसून की स्तती बनने लगेगी मौसम विभाग ने बताया कि 13 जून से 18 जून के बीच मौनसून आने की संभावना है इस बीच कभी भी मौनसून आ सकता है बता दें कि पिछले साल बिहार में तै समय से मौनसून पोहुच गया था वहीं इस बार भी मौनसून के दोरान अधिक बारिश होने की समभाव ना है बेरोडिपोर्ट निउस पी आ लाइव पटना